हेलो स्टुडेंट तुडेया आँ गोंग टू स्टार्ट चैप्टर फूर मल्टिप्लिकेशन बच्चों मल्टिप्लिकेशन मेंस होते हैं कि जब कोई दो नंबर्स होते हैं और टेबल्स जासे 2 इंटू 3 तो 3 का टेबल्स आप कितनी टाइम्स पढ़ेंगे 2 टाइम्स ओके या 3 का टेबल 2 टाइम्स या 2 का टेबल 3 तेम्स ओके आपको यहां पर पेर्स में कुश चीजें देए हैं जिन से आपको पेर्स काउंट करनी हैं और आपको बताना है कि every pair has how many things okay जैसे 1st question में आपको देए गए हैं पेर्स में fish okay so how many pairs here yes 3 pairs 1 2 3 so write in first box 3 and each pair has how many fish yes 2 so here haa par ka li khengi second box mean 2 3 into 2 better 2 into 3 3 into 2 is equal to kya ho jae ga 6 okay second mean how many butterfly groups so butterfly ke groups kitnay hai yaa pe yes count ki jay 1 2 3 4 write here first box 4 okay and every each pair has how many butterfly 1 2 3 4 5 6 yes right here 6 6 ka table kitnay baar padi ga 4 times 6 4 ja 6 4 ja 24 okay yes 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 isi prakaraa you have to count the pairs and this is how many things and every pair each pair has how many things count करके लिखना है ओके टेबल्स पढ़ना है कोशेन नंबर से केड़ में आपको दिये गए नंबर्स को दिखे 6 प्लस 6 प्लस 6 इसको आपको मल्टिप्लिकेशन फैक्ट में लिखना है जैसे 6 यहां कितनी बार दिये 3 तो आप सबसे पहले लिखिंग 3 इन्टो 6 आप 6 का टेबल 3 टाइम्स पढ़िए 6 टेजर 18 इसी प्रकार से 4 कितने टाइम्स दिये 1 2 3 4 4 4 इन्टो 4 इस इकल टो 16 यानि 4 का टेबल 4 टाइम्स पढ़ेंगे ओके बच्चों इसी प्रकार से आप कोशेन नंबर सी में दिखिए 3 इन्टो 2 3 इन्टो 2 पहले आपको दिये गए है नंबर आफ इस इकल टो 6 इसी तरह 1 तो 8 को कितने टाइम्स दिखेंगे 1 टाइम्स यानि 8 बच्चों आपको यहाँ पर भी लिखना है इसी प्रकार यहाँ पर भी 4 को कैसे लिखेंगे 4 को 8 टाइम्स लिखेंगे यानि 8 फोर्जा 32 ओके बच्चों तो आपको समझ में आगे है सभी लोग अपने नोटबुक में नीट एंड क्लेन वर्क करें देर जरूर में इंसन करें ओके बच्चों बाए बाए